सो एवरीवन, आज के अपने इस वीडियो ट्यूटोरियल के अंदर हम लोग देखेंगे कि हम किस तरह से अपनी वेबसाइट के अंदर जो है ट्रांसलेटर ऐड कर सकते हैं। लाइक अगर हमारी वेबसाइट उर्दू में है या हिंदी में है या फिर इंग्लिश में भी है और हमारी वेबसाइट जो है कोई बंदा फ्रांस से ओपन करता है या किसी ऐसे मुल्क से जो कि इंग्लिश, उर्दू या हिंदी को नहीं समझता, तो वो जो है हमारी वेबसाइट को अपनी लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेट करके चेक करना चाहता है, तो उसके लिए जो है हमें अपनी वेबसाइट के अंदर ट्रांसलेटर्स ऐड करना पड़ते हैं। तो यहाँ पर ही मैंने ट्रांसलेटर ऐड कर रखा है जिसके अंदर इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन और स्पेनिश ये चार लैंग्वेजेस अवेलेबल हैं। तो यहाँ से अगर जो है मैं फ्रेंच को चूज़ करता हूँ तो मेरी कंप्लीट वेबसाइट जो है फ्रेंच लैंग्वेज में कन्वर्ट हो गई है। इवन के अगर मैं इस वेबसाइट को क्लोज़ करने के बाद दोबारा भी ओपन करता हूँ तो ये इसी तरह से फ्रेंच लैंग्वेज में ही ओपन होगी, इवन के जब तक मैं इसे इंग्लिश में दोबारा चेंज ना कर दूँ। तो ये बिल्कुल एक फ्री प्लगइन से मैंने ऐड किया। तो चलें आज के हम लोग अपनी इस वीडियो में देखेंगे कि हम किस तरह से ट्रांसलेटर को अपनी वेबसाइट में ऐड कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है मोहम्मद रऊफ़ और आप लोग देख रहे हैं Rofi Tech. तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक और चीज़ बताता हूँ। अगर आप लोग अपनी वेबसाइट को लाइव करना चाहते हैं या आप लोग चीप डोमेन एंड होस्टिंग के रिलेटेड सर्च कर रहे हैं तो ये एक वेबसाइट है डोमेन रेसर डॉट कॉम, इस पर आप लोग आ सकते हैं। इसके जो लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आकर जो है आप लोग यहाँ से होस्टिंग एंड डोमेन परचेज़ कर सकते हैं। ये जो है बहुत ही चीप रेट्स के ऊपर बहुत ज़बरदस्त किस्म की होस्टिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। इनका जो बेसिक प्लान है, अगर आप प्रैक्टिस के लिए डोमेन एंड होस्टिंग लेना चाहते हैं तो ये आप लोगों के लिए ज़बरदस्त है। अदरवाइज़ अगर आप लोगों ने अपनी वेबसाइट लॉन्च करनी है या अपने क्लाइंट के लिए होस्टिंग परचेज़ करनी है तो इनका सिल्वर प्लान जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त है। इसके अंदर जो है आप लोग तीन वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं। अनलिमिटेड आप लोगों को एस एस डी स्टोरेज मिल जाता है, unlimited emails, unlimited bandwidth, light speed technology, premium tools, जो एस ई ओ प्रीमियम टूल्स हैं ये भी आप लोगों को ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं अपने सिल्वर प्लान के अंदर। सो, ये बेस्ट डील है। आप लोगों ने अगर होस्टिंग ख़रीदनी है अपने लिए, अपने क्लाइंट के लिए, तो आप लोग इस वेबसाइट पर आकर यहाँ से जो है होस्टिंग परचेज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप लोग इनके इन तमाम प्लान्स को कंपेयर करके चेक करना चाहें तो नीचे की तरफ आ जाएं, इस जगह पर आप लोग इनके प्लान्स को कंपेयर करके भी चेक कर सकते हैं। सो, इस वक्त जो है हम लोग आ चुके हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर और जिस पर जो है हमें ट्रांसलेटर को ऐड करना है। सबसे पहले हम लोग चले जाएंगे डैशबोर्ड में एंड यहाँ से मैं स्क्रॉल डाउन करूँगा, प्लगइन्स एंड ऐड न्यू। यहाँ पर आप लोगों ने सर्च कर लेना है जी ट्रांसलेट। सो ये फर्स्ट वाला प्लगइन है, सिंपली इसे इंस्टॉल कर लें।
एंड एक्टिवेट कर लें। Then scroll down again, settings पे जाएं, सेटिंग से जी ट्रांसलेट। इस जगह पर जो है इसके लेफ़्ट साइड पर विजेट ऑप्शन है, यानी कि यहाँ से आप लोग इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। राइट साइड पर आप लोग इसका प्रीव्यू चेक कर सकते हैं और इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है उसे चेंज कर सकते हैं। सो, यहाँ पर जो है ये आप लोगों को तमाम प्रीव्यू शो करवा देगा। इस जगह से जो आप लोग इसके डिज़ाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं, जो डिज़ाइन आप लोगों को पसंद हो। तो मैं जो है बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो डिज़ाइन है उसी को यूज़ कर रहा हूँ। मेरी वेबसाइट भी इंग्लिश में है, आप लोगों की वेबसाइट जिस लैंग्वेज में है, जिस लैंग्वेज से आप लोगों ने अगर ट्रांसलेट करनी है उस लैंग्वेज को यहाँ पर आप लोगों ने सिलेक्ट करना है। नीचे आ जाएं। अगर आप लोग ट्रांसलेशन के ऑप्शन को अपने मेन्यू के अंदर शो करवाना चाहते हैं तो देन आप लोग यहाँ से इसे सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप लोगों ने ट्रांसलेटर के ऑप्शन को किस मेन्यू में शो करवाना है। लाइक एज अगर हम लोग मेरी वेबसाइट पर वापस जाएं, सो यहाँ पर जो है अगर मैं उस ट्रांसलेटर के ऑप्शन को अपने नेव बार के अंदर ऐड करता हूँ अपने इस मेन्यू के अंदर, तो क्या होगा कि मेरे पास यहाँ पर कार्ड का आइकन अवेलेबल है। तो जो ट्रांसलेटर का ऑप्शन है वो इसके ऊपर की तरफ आ जाएगा और वो एकदम यानी कि बुरा सा इफेक्ट देगा। अगर आप लोगों के पास जो आप लोगों की नेविगेशन बार है उसके अंदर कोई आइकन अवेलेबल नहीं है, देन जो है आप लोग उसे अपने यहीं पर नेविगेशन बार के अंदर, अपने मेन्यू बार के अंदर ही ऐड कर सकते हैं। सो, मेरे केस में क्या है कि मैं जो है इसे राइट साइड पर फुटर में ऐड करने वाला हूँ। मैं वापस जाता हूँ डैशबोर्ड के अंदर, यहाँ पर ये ऑप्शन एक और है शो फ्लोटिंग लैंग्वेज सिलेक्टर। तो मैं यहाँ से जो है इसे सिलेक्ट करता हूँ बॉटम राइट। स्क्रॉल डाउन, यहाँ पर तमाम लैंग्वेजेस अवेलेबल हैं। मुझे जो लैंग्वेजेस चाहिए मैं जस्ट उन्हें जो है चेक मार्क रहने दूंगा और जो दूसरी लैंग्वेजेस हैं उन्हें अनचेक कर दूंगा। उसके बाद स्क्रॉल डाउन, यहाँ से आप लोगों ने किसी चीज़ को भी नहीं छेड़ना, सिंपली सेव चेंजेस पर क्लिक कर देना है। ओके, नाउ हम लोग जाते हैं अपनी वेबसाइट पर, इसे करते हैं हम लोग रिफ़्रेश। सो, यहाँ पर जो है इस वक्त मेरे पास ऑप्शन आ चुका है। अब मैं जिस लैंग्वेज में चाहूँ अपनी वेबसाइट को ट्रांसलेट कर सकता हूँ। तो इस तरह से जो है आप लोग अपनी वेबसाइट के अंदर ट्रांसलेटर ऐड कर सकते हैं। होपफुली ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रही होगी। अगर ऐसा है तो मेरे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक करके कमेंट करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।